अबस्तकार आप देख रहे हैं SPN 9 News आपके साथ मैं हूँ अक्षिय अग्रवार प्रभपतर निदेशार यानि एवी ने आमादवी पार्टी के नेता और राज्य सबास सांसद संजय सिंग को बुद्वार चार अक्टूबर को गिरफतार कर लिया सुबह से उनके आवाज पर दिल्ली में शराब नीती से जुड़े मनी लाउंडरिंग के मामले में च्छापे मारी चल रही थी इडी के ओंसे पूछताज किये जाने के बाद उनहें गिरफतार कर लिया गया इस बीच संजय सिंग की संपत्ती को लेकर भी चर्चाएं हैं पार्टी के सांसद संजय सिंग आम आद्मी पार्टी के कद्दावर और दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल के करीबी नेता माने जाते हैं संजय सिंग का जन्म 23 मार्च 1972 को उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में हुआ था 2018 में वे पहली बार आम आद्मी पार्टी की तरफ से राज्य सभा के लिए चुने गए थे चुनावायो को दिये अपनी हलफ नामे के मुताबिक उस समय संजय सिंग ने अपनी चल संपत्ती 69,499 रुपए बताई थी उस समय आमाद्धी पार्टी में था संजय सिंग के पास तीन बैंक अकाउंट थे जिनमें 16,100 रुपए जमाते इसके अलावा उनके हलफ नामों में बताया गया है कि उनके पास 4,27,000 रुपए का सोना था हलफ नामे में ये भी बताया गया है कि वी संजय सिंग की कुल संपत्ती 6,60,000 रुपए है जिसमें अचल संपत्ती का एक भी रुपए नहीं है हलफ नामे के मताबिक संजय सिंग पर मानहानी समीच 4 केस और 13 एफ आइयार दर्ज है दिली सरकार के अनुसार संजय सिंग फरवरी 2018 से मैं 2019 तक कोहिला और इसपाथ समीची के सदस्य रह चुकी है इसके बाद आम आद्वी पार्टी के नेता सितंबर 2019 में शहरी विकास समीची और अक्टूबर 2019 में आवास और शहरी मामलों के मंत्राले के लिए सलाकार समीची के सदस्य भी रह चुकी है संजय सिंग इंडिया अगेंस्ट कॉर्पोरेशन आंदोलन में टीम अन्ना के सदस्य थे 2012 में आवाद्वी पार्टी बनाने में उनकी एहम भूमिका रही है अब इडी ने संजय सिंग को उनकी आवास से गिराफ़तार कर लिया इडी के मताबिक दिली सरकार की 2021-22 के लिए लाई गई गई गुडपंगी को बढ़ावा दिया इसमें शराब वैपारियों को लाइसन्स देने के लिए कुछ डीलरों को फाइदा पहुंचाया गया था अभी के लिए इस वीडियों में इतना ही आप देश और दुनिया की हर खबर को लेकर बेट रहने के लिए देखते रहे हैं एस प्यान नाइड देश